हाई फ्रेंड्स वेलकम व्लूंक टिए लिए लिए वस्पक्न कलास फ्रेंड्स नरेशन लगबग पूरा हूचुका है आज लश्ट क्लास है आज की क्लास में हम आपको बताएंगे कि किसी भी exclamatory sentences वाले direct speech को indirect speech में हम कैसे बदलते हैं, okay friends, सबसे पहले यह जानना ज़रूरी है कि exclamatory sentences होता क्या है, मैंने इस पर भी दो video already upload कर दिया है, शायद आप नहीं देखा होगा, अगर देखा होगा, तो आपको पता होगा, अगर नहीं देखा होगा, तो आई बटन में या description में मैं link देदूँगा, आप जाकर देख लेना, सबसे पहले जाना यह ज़रूरी है कि exclamatory sentences क्या होता है, exclamatory sentences का मतलब होता है, विश्मयादी बुधक वाक, यानि कि जिसमें विश्मय हो, विश्मय का मतलब होता है, जिस sentence से, खुशी, दुख, घृणा, नफरत, आश्चर्श का बोध हो, वैसे sentences को हम exclamatory sentences कहते हैं, जैसे अगर हम खुशी के साथ बोल रहे हैं, कि वा, हुर्रा, मतलब वा, कल छुटी है हमारी, यह खुशी की बात है, यह exclamatory sentences है, जैसे हम बोल रहे हैं कि कितनी सुंदर लड़की है वो, यह exclamatory sentences है, इसको हम इंगलिस में कैसा बनाते हैं, what a beautiful girl that is, या she is, ओके friends, इसको हम assertive sentence में बनाते हैं, indirect speech, change करते हुआ, तो हम एके करके sentences द्वारा बनाते हुए सिखेंगे, so let's start the class of the day. Friends, सबसे पहले यह जान लिजे कि क्या आएगा, तो कैसे change करना है, indirect speech में? जैसे अगर खुशी की हम बात कर रहे हैं, खुशी की, खुशी की बात हो रही है, तो indirect speech बनाते हैं, he said, he said, they said, you said, I said, ऐसा न लिखकर, he exclaimed with joy, अगर खुशी की बात हो रही है, तो he exclaimed with joy लिखेंगे, फिर उसके बाद exclamatory sentences को हम assertive में बदल देंगे, अगर दुख की बात हो रही है, तो he exclaimed with sorrow, अगर आशर्च की बात हो रही है, तो he exclaimed with surprised लिखेंगे, अगर घृणा की बात की जा रही है, तो exclaimed with contempt बोलेंगे, अगर अपसोस की बात हो रही है, पश्तावे की बात हो रही है, तो exclaimed with regret बोलेंगे, हम एक एक करके sentence बनाते हुए समझते जाते हैं, पहला sentence हाँ, he said, alas my dog has that, यह किस भाव के साथ कहा जा रहा है, दुख के साथ, alas का मतलब हाय होता है, उसने कहा हाई, मेरा कुता मर गया है, इसमें क्या हो जाएगा, he exclaimed with sorrow, उसके बाद हम that लगाएंगे, इसमें that, my dog has that, तो यहाँ पर he बोल रहा है, इसके लिए his dog, यहाँ पर हो जाएगा, his dog, और has का हैड हो जाएगा, that, he exclaimed with sorrow that, his dog had that, रमेश said, what a strong man he is, तो यहाँ पर आश्चर्ज के साथ बोल रहा है, कि रमेश कह रहा है कि वो कितना मजबूत आदमी है, रमेश exclaimed with surprise that, what a strong man he is, किसी भी exclamatory sentences को हम जब आश्चर्टी में चेंज करते हैं, तो what या how वो हट जाता है, okay friends, यहाँ पर हो जाएगा, he was, that, he was very strong man. okay friends, सुराज सेट, what a beautiful scene it is, सुराज ने कहा कि कितना सुंदर दृष है या आनन्द के साथ कहा जा रहा है, तो सुराज एक्सक्लेम्ट विद ज्वाए, सुराज एक्सक्लेम्ट विद ज्वाए, उसके बाद हम ध्याट लगाएंगे, that, what a beautiful scene it is, यहाँ पर क्या हो जाएगा, it was, टेस से हो जाएगा, इसका वज हो जाएगा, it was very beautiful scene, okay friends, Mohit said, how dirty it is, यह किसके साथ बोला जारा है, घर्णा के साथ, how dirty it is, Mohit exclaimed with contempt that it is, तो it was हो जाएगा, it was too dirty, मैं दो बहुत गंदा था, okay friends, okay friends, तो यह था, आज का exclamatory sentences वाले direct speech को indirect speech में कैसे change करते हैं, उम्मिद करता हूँ कि आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा concept, और इसके अलावे में और भी कुछ sentences, example के द्वारा आपको screen पर दिखाऊँगा, आप उसको देखना और अच्छी तरह से समझना, उम्मिद करता हूँ कि examples के द्वारा सारे का सारे concept और confusion दूर हो जाएंगे, इसमें कुछ नहीं है, exclamatory sentences को assertive sentence में change करने आना चाहिए, और कुछ नहीं है, जैसे अगर हम बोलते हैं कि what a beautiful flower it is, यह हो गया exclamatory sentence, कि यह कितना सुन्दर full है, अगर हम इसको assertive sentence में change करेंगे तो हो जाएगा, कि it is very beautiful flower, तो देखिए स्क्रीन पर हम कुछ और भी sentences के द्वारा, direct और indirect speech के द्वारा clear कर देते हैं, He said, alas, I am ruined, उसने कहा, हाए, मैं बरबाद हो गया, इसमें दुख के साथ बोला जा रहा है, इसलिए होगा, He exclaimed with sorrow that he was ruined, He said, how beautiful the girl is, उसने कहा कि कितनी सुन्दर लड़की है, ये अनन्द के साथ कहा जा रहा है, इसलिए हो जाएगा, He exclaimed with joy that the girl was very beautiful, He said, how fast my baby runs, उसने कहा कि मेरा बेबी कितना तेज दोरता है, ये भी joy के साथ बोला जा रहा है, इसलिए हो जाएगा, He exclaimed with joy that her baby ran very fast, He said, what a place, उसने कहा कि कैसी जगह है, ये भी अनन्द के साथ कहा जा रहा है, तो, He exclaimed with joy that it was a very fine place, या हम इसको ऐसे भी बढ़ सकते हैं, कि He exclaimed with surprise, अगर हम surprise के साथ कह रहा हैं तो, यानि कि हम आश्चर जो के कह रहा हैं, तो surprise लिखेंगे, या हम बढ़ सकते हैं, या हम बढ़ सकते हैं, तो, He exclaimed with surprise, what an idea, राम ने कहा कि क्या idea है, राम exclaimed with joy, that it was an extraordinary idea, ओके friends, उमीद करता हूँ कि इन examples के द्वारा, आपका जो भी बचा कोचा confusion रहा होगा, वो clear हो गया होगा, ओके friends, उमीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, और friends, वीडियो अच्छा लगने पर like जरूर किया किजिए, और comment में जरूर कुछ छोड़ा किजिए, और अगर आप हमारे चानल पर नए है, तो आपसे बजारिश है कि हमारे चानल को subscribe कर लिजिए, अगर आप English सिखना चाहते हैं तो, और bell icon को क्लिक करके all notification को on कर दिजिए, ताकि हमारे हर वीडियो का notification आप तक पहुंचता रहा है, और आप घर बैठे English सिखते रहें, ओके friends, तो आप तक हमारा वीडियो देखने के लिए, थैंक्स, थैंक्स अलोट और धन्यवाद, अगर आप शुरू से English सिखना चाहते हैं, तो आप हमारे चानल पर जाएए, हमारे चानल पर जाने के बाद, चानल के playlist में जाएए, उपर आपको playlist लिखाने ज़र आएगा, उस पर आप क्लिक किजिए, playlist पर क्लिक करने के बाद सारे playlist खुल जाएएंगे, और सबसे जो उपर वाला playlist है, English Practice Classes, आप उस पर क्लिक किजिए, उस पर क्लिक करने के बाद आपके सारे वीडियो जाएएंगे, और इन सारे वीडियो को आप उपर से शुरू करना देखना, और एक्के करके देखना,